नमस्कार, Digiana News में आप सभी का स्वागत है। ये एक नई और अनोखी सीरीज है जिसका नाम है संजीवनी। मेरा नाम है कुशाग्र और जब हम बात करते हैं बीमारियों के बारे में तो बीमारियां हमारे शरीर में बहुत अलग-अलग तरीकों से आ सकती है, जिसमें एक तरीका है जेनेटिक्स का, यानी हेरिडिटरी, कि हमारे माँ-बाप में जो बीमारियां थी माइट बी पॉसिबल कि आप में भी वो बीमारी आ सकती है। लेकिन एक ऐसी कॉमन चीज़ जो मुझे लगती है जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा बीमारियां और जो इन्फेक्शन है वो हमारी बॉडी में आते हैं, वो है हमारी अनहेल्दी लाइफस्टाइल और बुरी आदतें। और इन सारी चीज़ों की वजह से हम बीमार पड़ सकते हैं। और ऐसी ही एक बीमारी है कैंसर। जब हम कैंसर की बात करते हैं तो कैंसर सिर्फ जब एक इंसान को होता है तो वो फिजिकली उससे जूझता नहीं है, बल्कि उसकी पूरी फैमिली उससे जूझती है। तो ये एक ऐसी लड़ाई है जो सिर्फ एक अकेला इंसान नहीं बल्कि पूरा परिवार लड़ता है। तो इस लड़ाई से कैसे बचा जा सकता है और अगर आप ये लड़ाई लड़ रहे हैं तो कैसे आप इस लड़ाई से जीत सकते हैं, इसी के लिए आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है हमारे गेस्ट। मैं उनका वेलकम करना चाहता हूं, हमारे expert consultant radiation oncology, M B B S M D in radiation oncology, पाँच साल के एक्सपीरियंस के साथ Dr. Tahir Munakbiwala. Sir, सबसे पहले मैं आपका वेलकम करना चाहता हूं sir, and how are you feeling today?
Hello, thank you. Yeah, I am good.
Sir, one thing that I want to ask कि कैंसर जब नाम लिया जाता है तो अधिकतर लोगों के दिमाग में मल्टीपल इमेजेस आती हैं, करेक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है।
Hmm
तो बाय बुक अगर हम डेफिनेशन की बात करें आसान भाषा में, तो कैंसर एक्चुअली में होता क्या है और जो लोगों के दिमाग में है उससे ये कितना ज़्यादा अलग है?
कैंसर बेसिकली एक मैलिग्नेंट ग्रोथ जिसे हम कहते हैं वो होता है। मैलिग्नेंट ग्रोथ से मेरा तात्पर्य ये है कि बॉडी के ही कुछ ऐसे सेल्स जो नॉर्मल सेल्स रहते हैं उनका डिवीज़न एक हद से ज़्यादा बढ़ जाता है और वो बॉडी के सेल्स जब कोई भी ऑर्गन के सेल्स हो गए, वो चाहे वो लिवर के सेल्स हो, चाहे वो लंग के सेल्स हो, चाहे वो ब्रेस्ट के सेल्स हो, और उनका डिवीज़न या फिर उनकी मात्रा इतनी बढ़ जाती है कि वो बॉडी के दूसरे सेल्स और उसी खुद ऑर्गन को जब वो डैमेज करने लग जाते हैं तो उसे हम बेसिकली कैंसर कहते हैं। कैंसर की अगर थोड़ी सी बात करें तो जो लोगों के अंदर एक पर्सपेक्टिव रहता है और एक मिसकंसेप्शन रहता है कि कैंसर बाहर से आया हुआ कोई सा कीटाणु है जो बॉडी के अंदर कुछ डैमेजेस करता है, तो वो एक थोड़ा सा गलत सा मिसकंसेप्शन है। Basically cancer is something that originates in the body itself, it proliferates, मतलब कि जो बॉडी के ही कुछ ऐसे सेल्स हैं जो बॉडी के ही अंदर कुछ उस पर्टिकुलर ऑर्गन के ही अंदर ज़्यादा मात्रा के अंदर बढ़ने के वजह से बॉडी के ही उसी ऑर्गन को और दूसरे ऑर्गन्स को जब डैमेज करे तो उसे हम कैंसर कहते हैं।
सर, ये जो आपने बताया कि कैंसर ये होता है, लोगों के दिमाग में काफ़ी सारे मिसकंसेप्शंस भी हैं जो आज हम क्लियर करेंगे।
हम्म, हम्म।
लेकिन अ, अगर हम बात करें रीजंस की तो सबसे ज़्यादा कॉमन रीज़न क्या है कैंसर होने के, जो कि कैंसर या तो आपके अंदर पैदा करते हैं या फिर उसकी ग्रोथ को मल्टीप्लाई करते हैं ज़्यादा स्पीड में, और कितने टाइप के कॉमन कैंसर्स जो आमतौर पर देखे जाते हैं आज के टाइम पे?
हम्म। हम्म। ठीक है, तो जैसा आपने स्टार्टिंग में ही बताया कि one of the common reasons is hereditary changes और जेनेटिक म्यूटेशंस जिसे हम कहते हैं, और जो एक दूसरा जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट कारण है वो है certain lifestyle changes. Lifestyle changes इसलिए मैं कहूँगा क्योंकि अगर हम इंसिडेंस देखें कैंसर का तो ओवर द पास्ट टू डेकेड्स, पिछले 20 सालों के अंदर कैंसर का इंसिडेंस बढ़ा है और इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण है लाइफस्टाइल चेंजेस। जैसे अगर जैसे हम बात करें पर्टिकुलर कैंसर्स के बारे में, तो पर्टिकुलर कैंसर्स की अगर हम बात करें तो हम बात करेंगे सबसे commonly head and neck cancers की।
जी।
तो हेड एंड नेक कैंसर्स के अंदर तंबाकू सेवन जो रहता है, so there has been an increase in the tobacco consumption, so that is actually one of the reasons for head and neck cancer increasing.
वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है, वो एडिबल फॉर्म में हो, वो स्मोकिंग के थ्रू ले रहे हो, टोबैको कंजम्पशन।
Yes, tobacco consumption किसी भी फॉर्म में हो सकता है।
जी।
That can be इधर in the form of gutka, इधर in the form of a pan masala, इधर in the form of chhaini, zarda और many other things, even in the form of beedi smoking और बीटल नट च्यूइंग, और it may be in the form of smoking cigars और something. So all of these conditions which are there, they lead to cancer. Then secondly अगर हम बात करें सर्टन लाइफस्टाइल चेंजेस की, तो over the past two decades या पास्ट थ्री डेकेड्स अगर हम देखें तो it was comparatively very common that uh, marriages were comparatively at an early age as compared to right now.
hmm hmm.
So the age at first childbirth was also comparatively earlier, and the age of breastfeeding was also comparatively earlier. So one of the common ca-, common reasons for breast cancer increase in incidence of the breast cancer, मतलब कि ब्रेस्ट कैंसर के बढ़ने का एक बहुत इंपॉर्टेंट कारण ये है कि late age of first childbirth जो रहता है, late age of first childbirth and late age of initiation of breast feeding, जो कि आजकल की लाइफस्टाइल के अंदर बहुत कॉमनली देखा जाता है।
okay.
तो इसके वजह से क्या रहता है कि थोड़ा सा हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, ईस्ट्रोजन का जो हार्मोन रहता है फीमेल्स के अंदर, तो उसके बढ़ावे की वजह से, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, वो ब्रेस्ट कैंसर के जो मतलब जो ब्रेस्ट के सेल्स हैं उनकी ग्रोथ में थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ोतरी करता है कि जिसके वजह से हमें ब्रेस्ट कैंसर का इंसिडेंस देखने को ज़्यादा मिलता है।
जी जी।
So this is one of the common reasons और this is one of the lifestyle changes that has brought about breast cancer.
So can we say this because ये क्या आपने भी ऑब्जर्व किया होगा अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से कि गाँव गाँवों में या फिर जो इंटीरियर एरियाज हैं आज भी वहाँ पे शादी जल्दी हो जाती है कंपेरेटिवली अगर हम सिटीज़ की बात करें, तो क्या ये बोलना सही है कि सिटीज़ में ब्रेस्ट कैंसर ज़्यादा देखने को मिल रहा है?
हम्म, हम्म। शादी जल्दी। हम्म, हम्म। Yes, exactly. Correct, correct, करेक्ट. ये करेक्ट बोलना एकदम सही रहेगा क्योंकि अगर हम बात करें ब्रेस्ट कैंसर की पर से, तो ब्रेस्ट कैंसर का इंसिडेंस अर्बन पॉपुलेशन के अंदर, मतलब कि सिटी पॉपुलेशन के अंदर comparatively it is much more common than that of the rural people. फिर अगर हम रूरल की ही अगर हम बात कर रहे हैं तो जैसा कि हमें पता है कि गांव के अंदर कंपैरेटिवली अनहाइजीनिक प्रैक्टिसेस थोड़ी सी ज़्यादा होती हैं as compare to the urban, urban population.
जी जी।
तो उसी के अंदर अगर हम बात करें तो सर्वाइकल कैंसर एक दूसरी मोडालिटी है, सर्वाइकल कैंसर एक दूसरी चीज़ हैं कि जिसके अंदर हमें विमेन के अंदर सर्वाइकल कैंसर का इंसिडेंस गाँव के अंदर मतलब रूरल पॉपुलेशन के अंदर कंपैरेटिवली ज़्यादा देखने को मिलता है as compare to the urban population, क्योंकि unhygienic practices are comparatively more common in the rural population.
So कहीं ना कहीं अवेयरनेस का डिफरेंस जो है वो आ जाता है इस जगह।
Awareness is yes yes yes.
सर, कैंसर के ट्रीटमेंट्स की अगर हम बात करें तो एट प्रेजेंट करंट टेक्नोलॉजी आज के सिनेरियो में कितने टाइप के ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं कैंसर के लिए?
हम्म कैंसर की अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो कैंसर का ट्रीटमेंट एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच से पॉसिबल है। मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच का मतलब है कि कैंसर का ट्रीटमेंट सिर्फ एक मोडालिटी या फिर सिर्फ एक चीज़ से संभव नहीं है। कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए जो तीन मेन स्तंभ रहते हैं, जो अगर मैं बात करूँ कि तीन मेन पिलर्स जो रहते हैं जिससे हम कैंसर का ट्रीटमेंट कर सकते हैं, so they are radiation therapy, chemotherapy and surgery.
जी।
Chemotherapy को अगर हम थोड़ा सा एक्सपैंड करें तो not only chemotherapy but immunotherapy and targeted therapy are also the newer available options for the treatment of cancer right now.
Sir, आपने अभी बताया कि radiation therapy is one of the thing. जैसे कीमोथेरेपी के बारे में हम अधिकतर लोगों को पता है बिकॉज ये एक पुरानी ऐसी काइंड ऑफ ट्रीटमेंट है जो कि हमने देखी है।
Hmm hmm correct,
सो, जो मेरी समझ है, अगर मैं कहीं गलत हूँ please do correct me sir.
sure.
Chemotherapy is something जो आपकी बॉडी में जो uh, बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई हो रहे हैं सेल्स, उन्हें रोक देती है और इसी वजह से हमें हेयर फॉल या गंजापन देखने को मिलता है कीमोथेरेपी के बाद।
Hmm hmm रोकने की बिल्कुल, एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
बट रेडिएशन थेरेपी कैसे काम करती है, वो टारगेट पर काम करती है, उसका प्रोसेस क्या होता है, उसका इफेक्ट क्या होता है और कितनी एफिशिएंट होती है वो?
हम्म हम्म जी। सो जैसा कि आपने बताया तो कीमोथेरेपी तो वही ड्रग्स रहती हैं जो कि बॉडी के मल्टीप्लाइंग सेल्स के ऊपर काम करती है। सिमिलरली रेडिएशन थेरेपी जो रहता है तो basically radiation therapy is just the use of radiation. Radiation की अगर मैं बात करूँ तो आसान भाषा में एक्सरेज जो हम कहते हैं, तो जो नॉर्मली एक्सरेज हम डायग्नोस्टिक पर्पसेस के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि छाती का एक्सरे हो गया या हाथ का एक्सरे हो गया, तो उसके अंदर जो रेज या किरणें निकलती हैं उससे हज़ार गुना ज़्यादा ताकतवर, हज़ार से दस हज़ार गुना ज़्यादा ताकतवर किरणें जो कि सिर्फ डायग्नोस्टिक पर्पस नहीं बल्कि ट्रीटमेंट के पर्पस में यूज़ करें।
जी।
जैसे कि आपने बताया कि कीमोथेरेपी जो है वो एक्सेसिवली प्रोलिफरेटिंग सेल्स या फिर जो सेल्स बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई करते हैं उनको मारने के काम आती है। वैसे ही सिमिलरली ये जो किरणें रहती हैं जो कि हज़ार से दस हज़ार गुना ज़्यादा एक नॉर्मल एक्सरे से ताकतवर रहती हैं, वही इन पर्टिकुलर सेल्स को टारगेट करती हैं। और रेडिएशन थेरेपी की अगर हम बात करें तो जैसे कि आपने बताया कि कीमोथेरेपी के जो साइड इफ़ेक्ट्स रहते हैं कि गंजापन होता है, वॉमिटिंग वगैरह होती हैं, ये सारी चीज़ें।
जी जी। जी।
तो रेडिएशन थेरेपी की अगर हम बात करें तो अगर हम कंपेयर करें पिछले दो डेकेड्स के बारे में, 20 साल पहले और आज की अगर हम बात करें तो there is a new concept that has emerged which is known as precision radiotherapy.
जी। Okay.
Precision radiotherapy का बेसिकली मतलब ये रहता है कि हम रेडिएशन थेरेपी सिर्फ पर्टिकुलर ऑर्गन के अंदर उसी जगह पर देते हैं जहाँ पर ट्यूमर है या फिर जहाँ पर कैंसर के सेल्स हैं। तो रेडिएशन थेरेपी उस प्रकार देना कि सिर्फ वो ट्यूमर को ही डैमेज करे और दूसरा जो ऑर्गन है या उसके आसपास के जितने स्ट्रक्चर्स हैं या उसके आसपास के जितने नॉर्मल स्ट्रक्चर्स हैं उन्हें डैमेज ना करे।
जी।
जैसे अगर हम बात करें हेड एंड नेक कैंसर्स की, मुंह के कैंसर की अगर हम बहुत कॉमनली बात करें तो मुंह के कैंसर के अंदर इट इज़ वेरी कॉमन कि जब हम मुंह के कैंसर के अंदर मुंह को जब हम रेडिएशन देते हैं, जो बकल म्यूकोजा जिसे हम कहते हैं, तो उसी के दौरान पीछे की तरफ जो है एक पैरोटिड ग्लैंड करके एक वो रहती है, थूक की ग्रंथि रहती है, तो उसको डैमेज ना हो।
जी। जी।
तो जस्ट एन एग्जाम्पल कि हम रेडिएशन इस प्रकार देते हैं, प्रिसीजन रेडिएशन, कि सिर्फ जहाँ पर हमारी बीमारी है, जहाँ पर कैंसर के सेल्स हैं, सिर्फ वहीं पर डैमेज हो और थूक की ग्रंथि को डैमेज ना हो। So that is basically known as what that is what is known as precision radiotherapy. So precision radiotherapy की अगर हम बात करें तो प्रिसीजन रेडियोथेरेपी के कई मोडालिटीज़ होती हैं ट्रीटमेंट के लिए। तो वो मोडालिटीज़ के अंदर जो मोस्ट कॉमनली यूज मोडालिटी रहती है उसके अंदर एक चीज़ रहती है I M R T and एक चीज़ रहती है वी मैट। I M R T को कहते हैं हम इंटेंसिटी मॉड्यूलेटेड रेडिएशन थेरेपी और वी मैट का मतलब होता है volumetric modulated radiation therapy, volumetric modulated arc radiation therapy.
जी।
So basically इन मोडालिटीज़ का जो फ़ायदा रहता है वो ये रहता है कि हम कैंसर को 100% पूरी तरीके से जड़ से ख़त्म कर सकते हैं विथ रेडिएशन, उन्हें लोकल साइट के ऊपर टारगेट कर कर। लेकिन उसी दौरान उसी के साथ साथ हम दूसरे जो उसके विसिनिटी के अंदर या उसके आसपास जितने भी नॉर्मल चीज़ें हैं उन्हें हम बचा के उन्हें एकदम साइड इफ़ेक्ट, मतलब कम से कम साइड इफ़ेक्ट, दैट इज़ अगर हम पहले की बात करें, 20 साल पहले की बात करें तो approximately the incidence of side effects was 70 to 80%, but वही चीज़ अब रिड्यूस होकर अप्रॉक्सीमेटली 2 टू 10% के आ-, की तरफ आ गई है। एच सी जी कैंसर सेंटर के अंदर हम वी मैट एंड I M R T के ज़रिए प्रिसीजन रेडियोथेरेपी प्रैक्टिस करते हैं।
तो ये बहुत ही अच्छे से आपने समझाया और अगर और आसान भाषा में मैं एग्जाम्पल देके एक पैरेलल ड्रॉ करना चाहूँ तो अगर मैंने सही समझाया तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर एनिमी है, कैंसर सेल्स एनिमी है, तो अगर हमें उन पर हमला करना है तो chemotherapy is kind of a bombing technique कि वो बॉम्ब करेगा, आसपास भी थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है बट वो वहाँ पे उस एनिमी को खत्म कर देगा।
करेक्ट, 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 खत्म, correct,
And this is something sniper technique कि आप अगर रेडियोथेरेपी के थ्रू जा रहे हैं तो वहाँ पे आप might be possible radiation therapy के थ्रू अगर जा रहे हैं तो आप स्नाइपर से सिर्फ उसी एनिमी पर टारगेट करेंगे और आसपास की चीज़ें सेफ रहेंगी।
स्नाइपर टेक्निक। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। Correct, correct, करेक्ट.
तो ये करंट सिनेरियो हो गया।
It is a not a sniper technique, but I would say that it is a more guided technique.
More guided technique, it's a guided bomb.
More guided technique, जैसे या it is a guided bomb. Like for example, जैसे कि हम आपने बात करी बॉम्ब की, तो बॉम्ब के अंदर क्या रहता है कि गाइडेंस के थ्रू, कैमरा गाइडेंस के थ्रू होता है।
जी।
तो वैसे ही रेडिएशन के अंदर जो रहता है ना, जैसे मैंने बात करी I M R T और वी मैट की, तो उसी के अंदर एक टेक्निक रहती है जिसे हम इमेज गाइडेड रेडियोथेरेपी कहते हैं।
ओके।
तो बेसिकली उसके अंदर क्या रहता है कि रियल टाइम के अंदर जब पेशेंट का ट्रीटमेंट हो रहा हो उसी दौरान इमेजिंग के ज़रिए, imaging either in the form of an X-ray और अ सीटी स्कैन और sometimes even in the form of an MRI, हम कैंसर को लोकेट कर सकते हैं और जो हमारी रेडिएशन की किरणें हैं हम एग्जैक्टली उन्हें ट्यूमर की तरफ ही डायरेक्ट करते हैं या कैंसर की तरफ ही डायरेक्ट करते हैं और नॉर्मल स्ट्रक्चर्स की तरफ डायरेक्ट नहीं करते। सो बेसिकली अगर chemotherapy is a bombing technique, so radiation therapy can be called as a guided bombing technique.
So so, ये आपने मुझे करेक्ट किया, उसके लिए थैंक यू। एंड ये करंट सिनेरियो है।
Yes.
अगर हम ऐसी कुछ ट्रीटमेंट्स की बात करें जो शायद से अभी अंडर स्टडी है या उन पे अभी टेस्टिंग चल रही है, प्रैक्टिस में नहीं आई है, but in future, near future शायद से हमें देखने को मिल सकती हैं, जो ज़्यादा बेहतर हो, एक्यूरेट हो और ज़्यादा असरदार भी हो, तो आपके हिसाब से ऐसी कौन कौन सी चीज़ें जो इन फ्यूचर हम देख सकते हैं ट्रीटमेंट में कैंसर के लिए?
Hmm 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 correct. इन फ्यूचर अगर हम बात करें तो कैंसर के ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें, if I would be very much specific for radiation therapy, तो रेडिएशन थेरेपी के अंदर अभी आगे की तरफ एक नया कॉन्सेप्ट आ रहा है जिसे हम कहते हैं फ्लैश रेडियोथेरेपी। तो फ्लैश रेडियोथेरेपी का बेसिकली मतलब ये रहता है कि जो रेडिएशन थेरेपी आज हम दे रहे हैं वो खाली हज़ार से दस हज़ार गुना ताकतवर किरणों से दे रहे हैं।
जी।
फ्लैश रेडिएशन थेरेपी के अंदर भी यही किरणें यूज़ होती है, बट जिस रेट से हम उन्हें देते हैं या फिर जिस तेज़ी से हम उन किरणों को देते हैं वो इन पर्टिकुलर जो आज हम जिस रेट से या जिस गति से हम उन्हें दे रहे हैं वो कंपैरेटिवली हज़ार से दस हज़ार गुना ज़्यादा होगा। और फ्लैश रेडियोथेरेपी का बेसिकली ये रहेगा कि फ्लैश रेडियोथेरेपी के अंदर जो ट्रीटमेंट टाइम्स रहेंगे, मतलब रेडिएशन थेरेपी के चलते क्या होता है कि जो ट्रीटमेंट टाइम रहता है पेशेंट का वो कम से कम एक से डेढ़ महीना रहता है। तो फ्लैश रेडियोथेरेपी के ज़रिए वो ट्रीटमेंट टाइम कम होने की पॉसिबिलिटी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि फ्लैश रेडियोथेरेपी के अंदर हम ऐसा भी रिसर्च के दौरान अभी पाया गया है कि फ्लैश रेडियोथेरेपी का एक इम्यूनोमॉड्यूलेटरी इफेक्ट होता है।
Okay.
इम्यूनोमॉड्यूलेटरी इफेक्ट का बेसिकली मतलब ये रहता है कि कैंसर को ट्रीट करने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम खुद करता है। तो फ्लैश रेडियोथेरेपी बेसिकली उन इम्यून सेल्स को स्टिम्युलेट करती हैं जो कि कैंसर को खुद ब खुद ख़त्म करती है। तो basically it is a treatment that not only is targeting the cancer itself per se, but it is also stimulating the body in such a way that the body can also help fight the cancer along with it.
This is something which is mind blowing, like जैसा आपने समझाया है, क्योंकि टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल हो रहा है, because हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है।
Yes, yes.
इट्स समथिंग जो आज तक हम इतने साइंस साइंटिफिक एडवांसमेंट के बाद भी हम अपनी बॉडी को पूरी तरह से समझ नहीं पाए।
Hmm.
अभी भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अनएक्सप्लोर्ड हैं।
Correct. बहुत सारी चीज़ें। करेक्ट।
तो ये तो हो गई हमारे पूरे बायोलॉजी की बात, हमारे फिजिकल एस्पेक्ट की बात, लेकिन जब इंसान कैंसर जैसी बीमारी से जूझता है तो बहुत ज़ाहिर सी बात है कि उसमें तकलीफ़ होती है, पेन होता है, मेंटल इम्बैलेंस होता है, फैमिली के इश्यूज होते हैं, स्ट्रेस होता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। Correct.
तो सिर्फ फिजिकली उस पेशेंट को ठीक कर देना ही काफ़ी नहीं होता है आज के टाइम पे।
Correct, correct.
तो एचसीजी कैंसर सेंटर की अगर हम बात करें तो वो कैसे एक ओवरऑल सपोर्टिव एनवायरनमेंट बनाती है उस पेशेंट की ओवरऑल रिकवरी के लिए, जिसमें फिजिकल भी हो, मेंटल भी हो, इमोशनल भी हो, सोसाइटल भी हो, वो उस पर कैसे काम किया जाता है?
Hmm, hmm. Correct, correct. Correct, correct. सो बेसिकली जब कैंसर वर्ड आता है या फिर कैंसर की किसी को बताया जाता है कि किसी को कैंसर है तो वो फैमिली पूरी शैटर हो जाती है। तो एचसीजी कैंसर सेंटर की अगर मैं बात करूँ तो एचसीजी कैंसर सेंटर के ऊपर ट्रीटमेंट सिर्फ एक इंसान द्वारा नहीं दिया जाता, ट्रीटमेंट एक पूरी मल्टी डिसिप्लिनरी टीम के द्वारा दिया जाता है, जिसके अंदर ट्रीटमेंट के सारे एस्पेक्ट्स का ध्यान रखा जाता है, सर्जरी का, रेडिएशन थेरेपी का, कीमोथेरेपी का, टारगेटेड थेरेपी का, इम्यूनोथेरेपी का, और in addition to that patient का इमोशनल सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट और इन सारी चीज़ों का भी ध्यान रखा जाता है।
तो कैंसर की तो हम इतनी सारी बात कर ही रहे हैं, बट कहीं बात इसमें मेंटालिटी की भी आती है। अ, मैं एक इंसिडेंट मुझे याद है, मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अ, मेरा एक फ्रेंड है, वो मेंटलिस्ट है, तो बेसिकली वो कुछ ट्रिक्स करता है जिससे लोगों को एंटरटेनमेंट मिलता है, वो अमेज हो जाते हैं। बट कई सारे ऐसे लोग हैं जहाँ पे अंधविश्वास बीच में आ जाता है। तो वो एक जगह गया था एंड इंटीरियर्स में अपने शो के लिए, और वहाँ पर उसे एक कोई पेशेंट मिला, कोई ऐसी बहुत बड़ी बीमारी नहीं थी, बट उनको कंटिन्यूस इश्यूज हो रहे थे।
हम्म, हम्म।
तो उन्होंने कहा कि आप मेंटलिस्ट हैं, आप ये जादू दिखा रहे हैं, तो आप भगवान हैं, आप प्लीज़ मेरा इलाज कर दीजिए। और वो कंफ्यूज हो गया कि अब मैं करूँ तो करूँ क्या। तो उन्होंने सिर्फ बोले अब कैसे हैंडल करूँ सिचुएशन में, मुझे समझ नहीं आया। तो मैंने सिर्फ उसे कुछ एक ट्रिक दिखाई और मैंने कहा कि अब आप धीरे धीरे ठीक हो जाएंगे। एंड ट्रस्ट मी, वहाँ से पता नहीं कैसे वापस मेरे जो फ्रेंड है उनको कांटेक्ट करा अलग अलग कम्युनिकेशन चैनल्स के थ्रू, और उसे पता चला कि जो इंसान को कंटिन्यूस इशू हो रहे थे वो ठीक हो गए।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो I think this is something जो हम जिसे प्लेसिबो इफेक्ट कहते हैं कि जो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती बट उस पर इतना ज़्यादा हम विश्वास करते हैं कि वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी उस पर वैसे रिएक्ट करने लगती है।
करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट। हम्म, हम्म, हम्म। करेक्ट, करेक्ट।
तो ये जो प्लेसिबो इफेक्ट है या फिर जो कहते हैं कि विश्वास है, वो नेगेटिव भी हो सकता है, वो पॉजिटिव भी हो सकता है कि अगर हम पॉजिटिवली सोचें तो उसका एक पॉजिटिव असर पड़ता है और नेगेटिव सोचें तो नेगेटिव असर भी पड़ सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म। पॉजिटिव भी हो सकता है, एग्जैक्टली, पॉजिटिव करेक्ट, करेक्ट।
तो कैंसर के ट्रीटमेंट में, स्पेशली कैंसर की रिकवरी में, ये जो मेंटालिटी है, एटीट्यूड है, पॉजिटिव नेगेटिव, ये कैसे असर करता है?
हम्म, हम्म। यस, हंड्रेड बिल्कुल, बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट ये असर करता है, क्योंकि ये ट्रीटमेंट का जो मैंने मेन आपको ट्रीटमेंट्स बताए कि radiation therapy, chemotherapy and surgery, इसी ट्रीटमेंट का एक एस्पेक्ट रहता है, एक साइकोसोशल एस्पेक्ट जिसे हम कहते हैं।
क्या ये असर करता भी है? ओके,
तो बेसिकली ये जो साइकोसोशल एस्पेक्ट रहता है, इसका जो मेन वो रहता है, जो मेन इसका क्रक्स रहता है, that is basically maintenance of a positive attitude throughout the whole period of the treatment.
Okay,
Because cancer treatment जो है वो एक ऐसा ट्रीटमेंट है कि जो केवल कुछ दिनों या कुछ हफ्तों का ट्रीटमेंट नहीं है, ये ट्रीटमेंट महीनों चलता है, सालों चलता है। और इस पर्टिकुलर ट्रीटमेंट के दौरान not only the patient but also the people around the patient should maintain a positive attitude, जैसा कि आपने कहा।
जी,
So this psychosocial effect which is there, that placebo effect, it has an effect on it. So इसी के वजह से कंपैरेटिवली ट्रीटमेंट जो है वो पेशेंट की जो कंडीशन रहती है ट्रीटमेंट लेने के लिए, it becomes comparatively much better.
So you have to be positive in every situation जो भी आपके साथ हो रही है।
Yes, every situation, correct.
Thank you so much sir for joining us. And one thing that I want to ask you, ये हमारा एक सेगमेंट है जिसमें जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं वो हमें सोशल मीडिया के थ्रू, मेल्स के थ्रू अलग-अलग सवाल भेजते हैं, जिसमें हम रैंडमली कुछ सवाल सिलेक्ट करते हैं जो कि ज़्यादा लोग रिलेट कर पाएँ।
Hmm, करेक्ट।
तो एक सवाल जो मेरे पास है यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक हमारे व्यूअर हैं जिन्होंने हमसे पूछा है कि उन्होंने कंटिन्यूसली छः साल तक स्मोकिंग किया है, he was a chain smoker, but अभी फ़िलहाल उन्होंने छोड़ दिया है और अभी उनको ये चेक कराना है कि उनके लंग में कितना डैमेज हुआ है या फिर जो इतने टाइम तक उन्होंने स्मोकिंग की है तो उस हैबिट से उनके लंग पे क्या डैमेज आया है, कितना पोटेंशियल थ्रेट है कैंसर का, करंट कंडीशन क्या है, तो उनको क्या अप्रोच लेनी चाहिए, कौन से स्कैन्स हैं या टेस्ट है जिनके थ्रू ये पता करवा सकते हैं।
Hmm, hmm. Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm.
लैक ऑफ अवेयरनेस है यहाँ पर।
करेक्ट। सो अ, जैसा कि आपने बताया जो आपके व्यूअर हैं जो छः साल से कंटिन्यूसली स्मोकिंग कर रहे हैं, सबसे पहले तो उन्हें एक स्क्रीनिंग सीटी स्कैन की अगर हम बात करें, स्क्रीनिंग सीटी थोरैक्स उन्हें कराना चाहिए। उसके बेसिस पर हमें पता चल जाएगा कि लंग के अंदर डैमेज कितना है। और लंग के अंदर डैमेज ऐसा नहीं है कि छः साल स्मोकिंग करी है तो डायरेक्टली कैंसर ही अ, हम कहेंगे।
जी।
अ, छः साल स्मोकिंग के वजह से या स्मोकिंग के वजह से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो लंग के अंदर होती है जिसे हम सीओपीडी कहते हैं, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर्स हम उन्हें कहते हैं, एम्फाइसीमा और ये सारी चीज़ें रहती हैं उसके अंदर।
जी, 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 जी।
तो पहले हम वो असेस करेंगे और फिर अगर हमें लगता है, स्क्रीनिंग सीटी हम इसीलिए करते हैं देखने के लिए कि वो सिर्फ सीओपीडी तक ही सीमित है या इसके अंदर और कोई दूसरी बीमारी भी पनप रही है।
तो ये बेसिक एक अप्रोच है जो पहला टेस्ट है जहां पे आप करवा सकते हैं।
अप्रोच है। एग्जैक्टली।
उसके बाद अगर लगता है कि शायद से ये बढ़ गया है तो मल्टीपल आगे जो टेस्ट है आप उसके लिए जा सकते हैं।
हम्म, हम्म। Correct, correct.
Sir thank you very much for joining us. And एक चीज़ जो आपकी तरफ से आप हमारे जो व्यूअर्स को कहना चाहते हैं जो भी आपको देख रहे हैं कि वो अपनी लाइफस्टाइल में से कौन-कौन से चेंजेस ला सकते हैं या फिर ऐसा कौन सा बदलाव कर सकते हैं, भले ही वो छोटा सा बदलाव हो लेकिन वो एक लॉन्ग टर्म में बड़ा असर करेगा उनकी लाइफस्टाइल पे, उनकी हेल्थ के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। Correct.
आपकी तरफ से एक message.
Okay, so the only message is that कि uh, not only related to cancer per se, but uh, all the non-communicable diseases की अगर हम बात करें एंड uh, कैंसर ऑल्सो, तो उसी के अंदर जो लाइफस्टाइल चेंजेस हैं, तो कुछ ऐसी लाइफस्टाइल चेंजेस हैं जिन्हें हमें इनकॉर्पोरेट करना चाहिए अपने डेली रूटीन के अंदर। These mainly include that uh, our daily routine should consist of some amount of physical activity. That physical activity be it exercise in any form, be it walking, be it, uh, some kind of a gym activity, or be it any kind of a sport activity. Secondly, we should always, uh, resist our resist तो नहीं, मतलब बेसिकली हमें लिमिट करना चाहिए हमारा यूसेज जो है, सर्टन टबैको रिलेटेड प्रोडक्ट्स का यूसेज जो है वो लिमिट कर देना चाहिए। स्मोकिंग की अगर हम बात करें तो स्मोकिंग तो सीजेशन ही कर देना चाहिए स्मोकिंग का। अल्कोहल का इंटेक जो है that should be limited only to the occasional events. And जहाँ तक हम बात करते हैं लाइफस्टाइल चेंजेस की, तो these are the lifestyle changes that one should incorporate in his
Thank you so much sir. तो कहने का मतलब यही है कि अगर आपकी कुछ ऐसी बुरी आदतें हैं तो अगर वो ज़्यादा मात्रा में हो रही है तो पहला स्टेप तो आप ये उठाएं, क्योंकि ये तो जाहिर सी बात है कि आप पहले दिन ही उसे बंद नहीं कर सकते, क्योंकि आदत है उसको जाने में, किसी आदत को बनने में और जाने में दोनों में समय लगता है। तो अगर कोई चीज़ ज़्यादा मात्रा में आप कर रहे हैं जो बुरी आदत है, तो धीरे धीरे करके उसको कम करिए और जो कम कर रहे हैं उसे प्लीज़ बंद कर दीजिए, जिससे आपकी हेल्थ पर एक पॉजिटिव असर पड़ेगा। तो ऐसे ही कुछ सेगमेंट्स हैं जो हम आपके लिए लाते रहेंगे। संजीवनी शो का नाम है, तो आप देखते रहिए Digiana News, कहीं जाइए मत।